नाडी शोधन सुखासन के अलावा नाडी शोधन, दूसरे ध्यानावक आसन जैसे बदमासन, स्वस्तिक आसन या वजरासन में भी किया जा सकता है जो जमीन पर बैठने में असमर्थ हैं, वे कुर्सी पर बैठ कर अभ्यास कर सकते हैं सुखासन में बैठते समय सुनिश्चित करें कि आपका मेरुदंड सीधा हो, सर उंचा, दोनों हतेलियां घुटनों पर और आखे बंध हूँ अपने मेरुदंड को सीधा रखने में आप दीवार का सहरा ले सकते हैं अब कुछ गहरी सांसे लेकर शरीर को आराम की स्थिती में लाएं नाडी शोधन का अभ्यास शुरू करने से पहले आई अपनी उंगलियों की पहचान कर लेते हैं अंगुठा, तर्जनी, मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा अब अपने बाई हतेली को ध्यान मुद्रा में लाने के लिए अपने अंगुठे और तर्जनी उंगली को आपस में छूकर एक गोले का आकार दें और अपनी मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली रखें अब दाई हथेली को नासा गरमुद्रा में लाने के लिए मध्यमा और तरजनी उंगली मोड कर बंद करें और अंगूठा, अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली रखें अब अपने दाई हथीली के अंगूठे को जो की नासा ग्रमुद्रा में है अपनी दाई नासी का चिद्र पर रखकर नासी का चिद्र बंद कर ले और बाई नासी का चिद्र से सांस भीतर ले फिर बाई नासी का चिद्र अनामिका और कनिष्ठा उंगलियों से बंद कर ले और दाई नासी का चिद्र खोल कर सांस बाहर छोड़ें ये नाड़ी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायाम का एक चक्र है ऐसे पाँच चक्र दोहराएगे जो नाड़ी शोधन का अभ्यास पहली बार कर रहे हैं, उनके सांस लेने और छोड़ने का समय सामान्य होना चाहिए और धीरे धीरे इनके समय का रेशियो यानि अनुपात बढ़ा कर एक अनुपात दो यानि वन इस्टू टू करना चाहिए सांस धीमी, स्थिर और नियंत्रित अनुपात में बनाए हुए रखें नाड़ी शोधन का मुख्य और देश्य शरीर में उर्जा वहन करने वाली सारी नाड़ीयों का शुद्धिकरन करके पूरे शरीर का पोशन करना है ये रिदय रोगियों के लिए बहुत लाबदायत है नाड़ी शोधन कफ सम्मन्धित विकारों को दूर करता है नियमित रूप से नाड़ी शोधन का भ्यास, जीवन शक्ति और एकाग्रता बढ़ाता है और तनाव तथा वियगरता के स्तर को कम करके शांति प्रदान करता है